हाई गाईज माई नेम इस फैयाज अब्डियो मोबेल्स में आपका स्वागत है तो हमारा जो पिछला वीडियो था वो ये तीन तरह के जो हमारे डिफरन तरह के डी सोल्डरिंग वायर थे उसका हमने कमपेरिजन भी किया था और मैंने आपको इसके बारे में इन्फोर्मेशन भी दी थी तो आज जो के मेरे को एक वीवर ने कॉमेंट में दिया था कि आप गुडविक जो कमपनी है डी सोल्डरिंग वायर की जो के बहुत ही पॉपिलर है नेक्स्ट वीडियो में मैं अन्फोर्चुनेटली दे नहीं पाया था तो इसके लिए मैंने आज परफेक्ट एक सिंगल जो हमारा गुडविक का जो डी सोल्डरिंग वायर आता है उसका वीडियो हम लेकर आ गए तो ये देखे हमको काफी टाइम के बाद आज हमको ये देखे गुडविक का कुरियर हो चुका है हमको तो ये जो के गुडविक कंपनी है इसमें क्या खासियत है मैं आपको बताऊंगा तो आप वीडियो को स्कीप मत करना तो देखिए उपए देखिए Mad in Japan लिखा हुआ है यानि ये Mad in Japan है ना ही कोई Chinese product है ये 100% original है और जब भी आप लोगे तो आपको इस तरही किसे packing में नहीं आएगा पर ये हमको buy is a courier हमने sample में मंगाया था तो आपके लिए ही है तो आप में से किसी एक viewer को हम give away कर देगे किसी भी वीडियो में तो ये देखिए हमने unboxing किया तो हमारा ये देखिए एक single good week wire का जो disoldering wire है वो आता है और उसके साथ देखिए fresner जो polythin आती है वो है ताकि अपना product खराब न हो जाए और इसका देखिए 1.5 mm है इसका model नंबर भी दिया है CP 2015 और good week का clearly यहाँ पे brand का mention है और यहाँ पे भी नीचे में लिखा है JP made in Japan तो ये जो के बहुत अच्छी quality में आता है good week आज हम इसका comparison भी करेगे तो वीडियो को skip मत करना तो जो mobile repairing के field में जो काम करते हैं long time से तो उन्हें मालूम ही है कि good week कितनी best quality का आता है और हमारे एक viewer ने भी comment किया था कि good week is a number one तो उसके लिए हम यह देखिए comment किया तो हमने यह वीडियो लेकर आ गया है तो आपके लि का मैं comparison नहीं करूँगा पर यह जो के दो है मैंने देखिए already set करके रखे हुए है तो यह जो के real life वाला है और यह हमारा good week है दोनों का हम आज comparison कर रहेगे तो चलिए मैं आपको step by step समझाता हूँ पहले तो हम देखिए जो normal हमारा desoldering wire है जो solder wire आता है उससे हम comparison करेगे और फिर बाद में जो हमारा mechanic का best quality का PPD paste है उससे भी हम check कर लेगे चलिए तो हम इन दोनों desoldering wire का जो है वो comparison करेगे solder wire से और जो के side में देखिए PPD paste रखा हुआ है जो के mechanic का है बहुत best quality का है तो आज हम real life वाले के साथ और यह good week का दोनों का हम comparison करेगे real life का मैं already पहले कर चु देखिए हमारा जो desoldering wire का जो weak है वो निकल चुका है तो मैं इसे निकाल देता हूँ पहले तो चलिए दोनों का देखिए मैंने cut कर दिया है single piece तो अब यह दोनों को मैं उपए के side में अलग रख देता हूँ और अब इसे हम check करेगे जो के हमने पिछले वीडियो में भी कि करता है तो यह देखिए सबसे पहले हम relief वाले को ले लेते हैं यह देखिए मैंने जैसे ही मेरा solder रखा तो यह melt होना हमारा शुरू हो गया तो आप वीडियो में देखिए कि किस तरीके से melt हो रहा है और यह work और काम कैसे करता है यह देखिए कितना instant melt हो रहा है पिछले मेल्ट होना सुरू हो गया है पर मेने देखिए नीचे के portion में ही solder wire रखा है पर यह देखिए अपने यह desoldering wire कैसे melt होना सुरू हो गया है मैंने देखे सिर्फ मेरा solder नीचे के portion में ही रखा है पर ये देखे पूरा कैसे melt होना instant सुरू हो गया तो कितनी अच्छे तरह कैसे ये भी melt हो गया है तो ये देखे हमारा कितना अच्छा पूरा का पूरा A2Z उसका जो desoldering wire का था पूरा wire देखे पूरा melt हो गया मैं आपको Relife वाले का भी बताऊंगा comparison करके पर ये आप देखे वीडियो में फिर बाद में ये देखे हमारा Relife वाला Relife वाले ने काम भी अच्छा किया है पर देखे उपे के portion में side में से ये छोड़ दे रहा है और इसका देखे चुड़ी solder wire का जो solder paste है वो dry हो गया है तो सायद आपका जो PCB हो उसे ये damage भी कर सकता है और ये दिखे हमारा perfect to perfect melt हो गया है तो ये कोई भी sponsor video नहीं है हमारा काम रहता है कि आपको best से best tool का video लेकर आए फिर उसके बाद मैं आपको normally just checking करके बता रहा हूँ कि हमारा PPD paste ये desoldering wire सोकता कैसे है यानि desolder कैसे करता है तो हम आज दोनों देखे है motherboard है MMC वाले portion में हम दोनों में पहले से मैंने clean करके रखा हुआ है तो आपको समझ में आए कि जो desoldering wire खराब होगा तो हमारा जो MMC का जो है छोटे छोटे बॉल के जो tips है वो damage कर देगा तो ये देखे है मैंने जो PPD paste है वो मैंने लगा दिया है तो ये जो कि अच्छी quality का PPD paste है जो आपको PPD paste का भी video चाहिए तो हमें comment section में comment करना तो आपके लिए कौन सा better PPD paste है उसका भी हम video लेकर आएगे ट्यूब में आता है और उसका packaging और quality दोनों बहुत सही है तो इसका भी आपको detail में video चाहिए तो हमें comment section में comment करना हम उसका भी video लेकर आएगे और price भी हम description में दे देगे तो चलिए अब बाते तो हो गई तो ये देखे हमारा जो relief का है desolding wire तो हम उससे आए तो ये भी देखे कितना अच्छी तरीके से ये भी देखे पूरा जो solder paste है वो हमारे desoldering पर लग चुका है तो इसका आगे मैं आपको बताऊंगा कि दोनों में से इसमें किसका work better रहा तो इसमें भी देखे कोई जगा पर कोई problem नहीं आया है मैं आपको इसको side में रखते हैं फिर आगे आपको मैं इसको बताऊंगा फिर हम ले लेते हैं good week वाला जो है तो मैं थोड़ा सा मैं पहले उसके solder कर देता हो क्योंकि directly आप करोगे तो पूरा instant पूरा आपका जो desoldering wire है वो ही soak लेगा तो आपको कोई अच्छी तरीके से आपका जो motherboard का PCB वो clean नहीं होगा तो यह देखिए हमने यह जो desoldering wire जो good week वाला था उससे भी हमने clean कर दिया चलिए तो हम आप अच्छी तरीके से clean कर लेता हो फिर बात मैं आपको बताता हो कि दोनों में से किसका काम सबसे ज़्यादा best रहा तो यह देखिए हमारा अच्छी तरीके से clean हो गया है दोनों motherboard तो यह देखिए जो good week वाला था उसने भी काम better ही किया है और यह जो हमारा real life वाला है उसने भी काम better किया है वीडियो में देख पार होगे तो दोनों में से कोई में भी दिक्कत तो नहीं आई मुझे चलिए तो मैं आपको अब दोनों के desoldering wire जो हमने पहले जो solder paste में melt किया थे वो आपको मैं check करा दो तो यह जो कि हमारे देखिए real life वाले है और good week वाले है तो जो solder paste जो melt करने का काम है वो good week सबसे ज़्यादा best करता है और यह मुझे सबसे best लगा तो आपको मैं suggest करूँगा कि आप low तो good week ही लो क्योंकि इसका quality और दोनों मुझे बहुत सही लगा और price भी मैं आपको description में दे दूँगा तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो like करना, share करना और और कौन से tool या topic पर वीडियो चाहिए तो हमें comment section में comment करना, thanks for watching